Subscribe करें JMK tech चैनल को और बेल के आइकन को दबाकर ऑल को सेलेक्ट करें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहे।
हेलो Friends, Aaj के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं सोनी के HTRT3 में ऑप्टिकल केबल से टीवी मोड को कैसे एक्टिवेट करेंगे और फ्रेंड्स एनालॉग केबल और ऑप्टिकल केबल में क्या अंतर होता है। तो इस वीडियो को पूरा देखें, लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें फ्रेंड्स। चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये आपको जो दिख रही है ये एनालॉग केबल होता है फ्रेंड्स। इसमें दो पिन होते हैं जो आपके वूफर में या hometheat में कनेक्ट होंगे और एक साइड में 3.5 का एक जैक होता है जो आपके मोबाइल या टीवी में कनेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स इसके साउंड में इतना मज़ा नहीं आता है क्योंकि पाँच अगर 5.1 आपका वूफर है तो जो आपके सैटेलाइट पाँच होते हैं वो पाँचों नहीं बोल पाते, सैटेलाइट स्पीकर जो पाँच होते हैं वो पाँचों नहीं बोल पाते। तो दिख रहा होगा फ्रेंड्स ये 3.5 वाली जो जैक है ये मोबाइल में या टीवी में लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये दोनों आप वूफर में लगा सकते हैं, लेकिन इससे मज़ा नहीं आता। ऑप्टिकल केबल से बहुत ही अच्छा साउंड आता है जिससे पांचों सैटेलाइट स्पीकर बजते हैं और फ्रेंड्स डॉल्बी डिजिटल का साउंड आपको प्रॉपर सुनाई देगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा ही देखिए और फ्रेंड्स मैं दिखा रहा हूँ आपको इसी वीडियो। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये है फ्रेंड्स ऑप्टिकल केबल और फ्रेंड्स ये बहुत ही बढ़िया होता है। इसके साउंड को अगर आप सुनेंगे तो आपके पांचों सैटेलाइट स्पीकर आपके hometheat के बोलेंगे और फ्रेंड्स पांचों में आवाज़ आएगी। अगर आप कोई Dolby Digital Sound सुन रहे हैं तो उसका भी आपको प्रॉपर मज़ा आएगा। तो फ्रेंड्स अगर आप नेटफ्लिक्स या फिर अमेज़ॉन प्राइम पे कोई वीडियो या कोई पिक्चर देख रहे हैं तो फ्रेंड्स उससे आपको डोजी Dolby Digital का पूरा साउंड आएगा। और फ्रेंड्स राइट लेफ़्ट अगर कोई गाड़ी आ रही है राइट से तो राइट से ही आपको आवाज़ आएगी। और फ्रेंड्स यहाँ पे साउंड बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसकी जो ऑप्टिकल केबल के जो नॉब होती है वो फ्रेंड्स थोड़ा इस तरह की होती है, जैसा कि मैंने आपको दिखाया, ये देख लीजिए फ्रेंड्स इस तरह की होती है। और ये दो होती है, एक ही जैसी दोनों तरफ नॉब होती है फ्रेंड्स, जो आपके एक टीवी में लग जाएगी और एक आपके hometheat में लगेगी। तो फ्रेंड्स मैं अभी आपको इससे टीवी में कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने टीवी को ऑन कर रखा है, ये देखिए फ्रेंड्स मैंने अपनी टीवी को ऑन कर लिया है। और फ्रेंड्स मैं अमेज़ॉन फायर स्टिक को यहाँ पे यूज़ करता हूँ और फ्रेंड्स मैं इसी से हर वीडियो देखता हूँ अमेज़ॉन प्राइम पे, तो बहुत ही अच्छा साउंड आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको टीवी के पीछे से दिखाता हूँ, यहाँ पे जगह कम है, मैं फ्रेंड्स अच्छे से आपको दिखाता हूँ टीवी के पीछे ऑप्टिकल केबल कहाँ पे कनेक्ट होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रेड कलर का एक छोटा सा लाइट जलती हुई HDMI के जो दो पोर्ट हैं उसके सबसे नीचे जो पोर्ट है रेड कलर की लाइट दिख रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, उंगली से दिखा दे रहा हूँ मैं आपको। इसी में आपको ऑप्टिकल केबल का एक नॉब लगा देना है धीरे से। और फ्रेंड्स इतना ध्यान रखें यहाँ पे आपकी टीवी आपके हुक से ना निकल जाए। जो आपने टीवी अगर अपने दीवार में लगा रखी है तो फ्रेंड्स हुक से ना निकल जाए। यहाँ पे बहुत बढ़िया से आपको लगाना है और हल्का सा लगाने के बाद इसको घुमा देंगे तो ये फिट हो जाती है ऑप्टिकल केबल आपकी टीवी में। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे इसको लगा दिया है और उसके बाद अगर ये प्रॉपर सही से लग गई है तो इसका देखने का फ्रेंड्स एक ही तरीका है। इसका जो दूसरा वाला नॉब है, जैसा कि फ्रेंड्स ये, ये देखिए यहाँ से जा रहा है, ये ऑप्टिकल केबल यहाँ से नीचे, और उसके बाद फ्रेंड्स ये चेयर पे पड़ा है। तो मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स, अगर ये सही से लग गया है तो यहाँ पे आपको रेड कलर की लाइट दिखेगी दूसरे साइड में। एक साइड मैंने टीवी में लगाई है और दूसरी साइड रेड कलर की लाइट यहाँ पे भी दिखेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको शायद दिख रही होगी, मैं और अच्छे से दिखा देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, चेयर के ऊपर शायद आपको ना दिख रही हो। चलिए मैं थोड़ा साइड में करको इस करके इसको दिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स पहले कैमरे की थोड़ी सेटिंग कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं कैमरे की सेटिंग कर देता हूँ। तो ये देखिए मैंने कैमरे की थोड़ी ब्राइटनेस को कम कर दिया और फ्रेंड्स मैं अब आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे रेड कलर की इसके अंदर लाइट हल्की सी दिखेगी। ये देखिए फ्रेंड्स, हल्की सी आपको रेड कलर की लाइट दिख रही होगी, यानी हमारी ऑप्टिकल केबल टीवी में अच्छे से कनेक्ट हो गई है। और उसके बाद फ्रेंड्स आपको अपने वूफर में ये वाला ऑप्टिकल केबल का साइड ले जाना है और वूफर में इसको अच्छे से कनेक्ट कर देना है। तो मैं बता देता हूँ आपको फ्रेंड्स, दिखा देता हूँ यहाँ पे अच्छे से सीख लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, वूफर में अपने hometheat में जो मेन यूनिट है उसके पीछे आपको कई सारे ऑप्शन दिख जाते हैं। मैंने पिछले कई वीडियो बना रखे हैं, आपको हर कनेक्शन के बारे में बता दिया है। आपके पांचों सैटेलाइट स्पीकर कहाँ कैसे कनेक्ट होंगे वो मैंने इससे पहले वीडियो में बता रखा है। आप फ्रेंड्स उनको मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है आप वहाँ से देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिख रहा होगा सबसे नीचे वाले लाइन में ऑप्टिकल, ये देखिए फ्रेंड्स ऑप्टिकल दिख रहा है आपको। ये वाला साइड इसमें डाल देना है और धीरे से घुमा के इसे अच्छे से कनेक्ट कर देना है। तो मैं फ्रेंड्स अभी लगा के दिखा देता हूँ आपको।
ये देखिए फ्रेंड्स, रेड कलर की लाइट इसके अंदर जल रही है, यानी टीवी में अच्छे से कनेक्ट हुई है। और उसके बाद इसे अपने hometheat में डाल देते हैं और फ्रेंड्स अच्छे से लगा देते हैं। धीरे से घुमाकर, एक बार लगाने के बाद धीरे से घुमाएंगे और ये अच्छे से यहाँ पे सेट हो जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, और ये यहाँ पे थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन ये सेट हो जाएगा। अच्छे से लगाएं फ्रेंड्स अगर आपको ये Optical Cable कनेक्ट करनी है। और फ्रेंड्स मैंने इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आपको अमेज़ोन से अगर ख़रीदनी है तो आप इस केबल को अच्छी क्वालिटी, मेरे जो केबल है इससे अच्छी क्वालिटी की आपको अमेज़ोन से मिल जाएगी। तो आप लिंक पे जाके क्लिक करें और अमेज़ोन से ख़रीद लें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे लगा दे रहा हूँ इसको और ये लग गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, हल धीरे से घुमा देंगे और ये कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अभी भी नहीं लगी। तो फ्रेंड्स लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके इसे इजीली ख़रीद सकते हैं। और फ्रेंड्स इसे ख़रीदने के बाद आप अच्छे से इस वीडियो को देखें और उसके बाद कनेक्ट कर लें अपने टीवी को अपने hometheat से। ये देखिए फ्रेंड्स, कनेक्ट हो गई और ये कनेक्ट हो चुका है फ्रेंड्स। मैंने इसे यहाँ पे अच्छे से कनेक्ट किया है और धीरे से डालकर इसको घुमा दिया। अब मैं वूफर में फ्रेंड्स थोड़ी सी सेटिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना hometheat को ऑन कर दिया है और फ्रेंड्स ऊपर इसके इनपुट का आपको एक बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करेंगे और friend USB mode, TV mode, friend TV mode पर छोड़ देंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आपने ये वीडियो पूरा देखा, आपका धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।